हेलो एंड welcome guys, आज की वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, अगर आप आपके फेसबुक के सॉरी गाइज आप यहाँ पे आपके google के अंदर इंटरनेट को बिल्कुल भी यूज़ आपको यहाँ पे ऑटो बैक और आपको यहाँ पे इंटरनेट यूज़ ना कर पाने की प्रॉब्लम शो हो रही है। तो अगर आपको आपके google से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पे हमारे इस वीडियो में एंड तक बने रहिए, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपके लिए google से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम का सोल्यूशन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। तो कैसे आप यहाँ पे आपके google को ठीक कर सकते हो, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे google को सर्च कर लेना है प्ले स्टोर के अंदर। google को सर्च करने के बाद फिर आपको यहाँ पे आपके google को अपडेट कर लेना है। जैसे कि आप देख पा रहे हो मेरा सो मेरा तो यहाँ पे google पहले से ही अपडेटेड है। आपको यहाँ पे google को अपडेट करना है। google को अपडेट करने के बाद फिर आपको क्रोम ब्राउज़र को अपडेट कर लेना है। मेरा क्रोम ब्राउज़र भी गाइस पहले से ही अपडेटेड है। अपडेट करने के बाद फिर आपको क्या करना है, जो आपके मोबाइल की सेटिंग है आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अब आपको थोड़ा नीचे की तरफ आ जाना है। फिर आपको यहाँ पे ऐप्स पे टैप करना है। उसके बाद आपको मैनेज ऐप्स पे टैप करना है और मैनेज ऐप्स पे टैप करने के बाद आपको सर्च बार में google प्ले सर्विस को सर्च कर लेना है और फिर आपको यहाँ पे google प्ले सर्विस पे टैप करना है। आप देख सकते हो आपको यहाँ पे google प्ले सर्विस पे टैप करना है। उसके बाद फिर आपको फोर स्टॉप पे टैप करना है और ओके कर देना है। गाइज मैं यहाँ पे फोर स्टॉप का ओके नहीं कर पाऊँगा क्योंकि ओके करते ही मेरा रिकॉर्डर यहीं पे ही स्टॉप हो जाएगा, इसलिए मैं ओके नहीं कर पाऊँगा। तो आपको सबसे पहले फोर स्टॉप कर लेना है। फोर स्टॉप करने के बाद अब आपको क्लियर डेटा पे टैप करना है और आपको क्लियर कैच पे टैप करके ओके कर देना है। ओके करने के बाद अब आपको मैनेज स्पेस पे टैप करना है और मैनेज स्पेस पे टैप करने के बाद आपको क्लियर ऑल डेटा का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको यहाँ पे क्लियर ऑल डेटा पे टैप करना है और ओके कर देना है। ओके करने के बाद अब आपको बैक आ जाना है और अब आपको यहाँ पे क्या करना है, डेटा यूज़ के नाम से आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा। आप देख सकते हो स्टोरेज के नीचे डेटा यूज़ का ऑप्शन है, आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है। अब आपको यहाँ पे मेन काम क्या करना है, आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, बैकग्राउंड डेटा, वाईफाई और मोबाइल डेटा। अगर आपके ये ऑफ है तो आप यहाँ पे बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर पाओगे google से रिलेटेड कोई भी एप्लीकेशन, जैसे कि google प्ले स्टोर। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको इन सभी को ऑन कर लेना है। आप यहाँ पे बस बैकग्राउंड डेटा को, को ही ऑफ कर सकते हो। आपको यहाँ पे स्पेशली वाईफाई और मोबाइल डेटा को ऑन रखना है। फिर आप यहाँ पे बैक आइए और आप अगर आप एम आई के मोबाइल को यूज़ कर रहे हो तो आपको इस प्रकार से दो ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि डेटा यूज़ और दूसरा रिस्ट्रिक्ट डेटा यूज। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे।
तो आपको रिस्ट्रिक्ट डेटा यूज़ को सिलेक्ट करना है और अगर आपका अनटिक है तो आपको इस पर टिक लगा के ओके कर देना है। फिर आप यहाँ पे बैक आ जाइए और अब आपको यहाँ पे क्या करना है, google प्ले स्टोर। अब आपको यहाँ पे sorry guys Google Play Store नहीं, आपको यहाँ पे सीधा google को ही सर्च कर लेना है। अब आप यहाँ पे google को यहाँ पे थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करके ढूंढ लीजिए, हमें google मिल गया है। अब आपको google को सिलेक्ट करना है, फोर स्टॉप पे टैप करना है और ओके कर देना है। ओके करने के बाद फिर आपको क्लियर डेटा पे टैप करना है, क्लियर कैच पे टैप करके ओके कर देना है। ओके करने के बाद अब आपको मैनेज स्पेस पे टैप करना है, क्लियर ऑल डेटा पे टैप करके ओके कर देना है। ओके करने के बाद अब आप जैसे कि देख पा रहे होंगे आपको डेटा यूज़ पे जाना है। अगर आपके ये ऑफ है तो आपको इनको यहाँ से ऑन कर लेना है। फिर आप यहाँ पे बैक आइए और आप एक बार रिस्ट्रिक्ट डेटा यूज को भी चेक कर लीजिए। अगर आपका ये अनटिक है तो आपको इस पर टिक लगा के ओके कर देना है। ओके करने के बाद अब आपको बैक आ जाना है और अब आपको सबसे लास्ट में क्रोम ब्राउज़र को सर्च कर लेना है। अब आपको क्रोम ब्राउज़र पे टैप करना है। क्रोम ब्राउज़र पे टैप करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, जो अभी आपने काम किया है वो सेम काम आपको यहाँ पे करना है। सबसे पहले फोर स्टॉप पे टैप करके ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको क्लियर डेटा पे टैप करना है और आपको क्लियर कैच पे टैप करके ओके कर देना है। ओके करने के बाद अब आपको यहाँ पे मैनेज स्पेस पे टैप करना है और आपको क्लियर ऑल डेटा पे टैप करके ओके कर देना है। जैसे ही आप इतना काम करोगे तो अब आपको आपका मोबाइल का पावर बटन लॉन्ग प्रेस करना है और आपको आपका मोबाइल एक बार रिबूट या रिस्टार्ट कर लेना है। अगर आपको रिबूट शो हो रहा है तो आप रिबूट कर लीजिए या फिर आप रिस्टार्ट भी कर सकते हो। गाइस जैसे ही आप इतना काम करोगे तो आपकी प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो मुझे आज की वीडियो के अंदर आप सभी को इतना ही बताना था और आप इतना काम करने के बाद ईजिली आपके google और क्रोम ब्राउज़र को यूज़ कर पाओगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो मुझे आज की वीडियो के अंदर आप सभी को इतना ही बताना था। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।